भारती जनता पार्टी राम पर तो खूब राजनीती करती है, मगर रामराजी की बात क्यों नहीं करती? और सबसे बड़ी बात, राम से जुड़ा हुआ है रामराजी क्योंकि आप भगवान श्री राम की बात तो कर सकते हैं, मगर अगर हम साथ में रामराजी की बात ना करें, तो फिर राम की चर्शा अधूरी है, जी हाँ, राम की चर्शा बगएर रामराजी के अधूरी है, रा और आप भी जानते हैं दोस्तों अपनी गलती स्वीकार करना भारती जनता पार्टी सरकार के लिए ना मुम्किन है जवाब देही नाम की चीज बीजे पी की डिक्शनरी में गैर मौजूद है आप राम पर तो राजनीती करते हैं मगर साहब मजाल है कि आप राम राज जी की भी बात करें और उसकी मिसाल मैं बस कुछ लभों में आपको देने वाला हूँ मगर इस मुद्य पर राजनीती कैसी हो रही है मैं आपको बतात На हूँ आप जानते हैं न कि राम मंदिर के ओधगाटन के लिए जो सबसे पहला निमंत्रन गया वो किसको गया और वो इसलिए गया क्योंकि बीजेपी जानती थी कि वो शक्स जो है निमंत्रन को लेकर ना कहेगा और एक बार फिर हम उस पर राजनीती खेलेंगे क्योंकि ये निमंत्रन गया वामपंथी नेता सीता रामयचुरी को आप जानते हैं कि राम मंदिर आंदोलन से वामपंथियों का दूर दूर तक कोई नाता नहीं रहा है यहां तक ही धर्म से भी वामपंथी अक्सर बचते हैं मगर जान बूझकर भाजपा ने आयोजकों ने निमंत्रन भेजा सीता रामयचुरी को ताकि वो मना करें और उसके बाद जोशी जी की टूल किट के चलते गोदी मीडिया विपक्ष को गाली दे यह निमंत्रन शिवसेना को भी जा सकता था मगर नहीं एक वामपंथी नेता को गया इनके हर कदम के पीछे दोस्तों एक सोच है हर कदम के पीछे राजनीती है और जैसे ही सीता रामयचुरी मना करते हैं देखिए दोस्तों किस तरह की खबरें गोदी मीडिया में चलनी साथ या खिलाफ यानि कि विपक्ष को राम मंदिर के खलनाएक के तोर पर पेश किया जाए भारत में हर बार हिंदू धर्म का अपमान क्यूं नजाने क्यूं दोस्तों ये लोग हर बार हिंदूों को बेचारा दबा कुछला और हिंदू धर्म को इतना असहाए बतातने हैं जस देश में हिंदू की संख्या 80 फीसदी है वो असहाय नहीं हो सकता मगर ये लोग हिंदू को हमेशा दबा कुछला बताते हैं क्योंकि दबा कुछला बताने से भारती जनता पार्टी के लिए वोट हासिल करना आसान हो जाता है अन गोदी मीडिया में दोस्तों राम अंदिर का बुलावा विपक्ष को घुस्सा आया फिर देखिए राम अंदिर का उद्गाटन सेकुलरिजम का रियल टेस्ट यानि की राम के खिलाफ इन्होंने धर्म निर्पेश्टा को रख दिया है जबकि मैं आपको बतला चुका हू कि राम से जुड़ा है राम राज और राम राज में है जवाब देही सेकुलरिजम यानि सम्विधान सेकुलरिजम यानि धर्म निर्पेश्टा हमारे सम्विधान का अभिन अंग है लिहाज़ा जवाब राज धर्म की बात करते हैं तो इस बात की भी चर्चा की जाएगी क क्या देश के सामवेधानिक मुल्यों जिसमें सेकिलरिज्म शामिल है उसके प्रती आप जवाब दे हैं या नहीं आगे देखिए साब कहीं दीप जले कहीं दिल यानि कि हर नीज्य चैनल में किसी ना किसी तरीके से विपक्ष को नीचा दिखाया जाए उन्हें तर्गेट किया जाए मैं फिर आप से सवाल पूशना चाहते हूं दोस्तों यहां राम की बात कहा है यहां राम के आध्यात्म की बात कहा है यहां तो 22 जन्वरी के मौके को भी लोगों को बाटने का जरिया बनाया जा रहा है वो राम जो मर्यादा पुरुशोत्तम हैं उन्हें गोधी मीडिया इस तरह से बदनाम कर रहा है और आप जानते हैं इस तरह से बदनाम करके फाइदा किसको है इसलिए मैं कह रहा हूँ ये लोग बात तो राम की करते हैं मगर राम राज से राम राज की परिकल्पना से जवाब देही से राज धर्म से कोसो दूर हैं कुछ मिसाले में आपको देना चाहता हूँ दोस्तों बजरंग पुनिया अपना पदमश्री प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के घर के बाहर रख दिया साक्षी मलिक आखों में आशू लेकर उन्होंने कुछ्टी से सन्यास ले लिया विनेश फोगाट अपना अरजुन अवोर्ड वापिस कर दिया मगर ब्रिज भूशन शरन सिंग जिनके खिलाफ इनका संग हरशता वो तमंगई के साथ बना हुआ है उस पर आज तक नहीं है जबकि आदालत में दिल्ली पुलीस की उसकी चारशीट मौजूद है जिसमें हैरत अंगिज खौफनाक चीज़ों का जिक्र है मगर प्रधान मंतरी इन तमाम मुद्दों पर खामोश रहते हैं जबकि उन्होंने विनेश फोगाट को आश्वासन भी दिया था मैं फिर आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ अगर ये रामराज ये होता तो जवाब दही होती ना जो पीड़त है उसके पक्ष में राजा खड़ा होता बगर आज उन पीड़तों को बदनाम किया जाता है उन्हें ही टार्गेट किया जाता है ऐसे में रामराज कहा है जब आप बेकसूरों के साथ नहीं खड़े हैं सबसे बड़ी बात ये वो पुलिटिकल पार्टी है जो राश्रवाद का इस्तमाल करती है जो सैनेकों के शौर का इस्तमाल करती है राजमीती के लिए वोट बटोर्नी के लिए मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ जब कालवान खाटी में हमारे 21 जवान शहीद हो गए थे चीन के साथ संगहर्ष में प्रधान मंत्री के प्रधान मंत्री से मिलने जाते हैं और कहते हैं आप कुछ कीजिए साथ सो किसान मर चुके हैं बगौल सत्पाल मलिक किया मेरी वज़से थोड़णा मरे है क्या ये राज धर्म है? क्या ये जवाब देही है? अगर एक संघर्ष जारी है तो ये सत्ता की जवाब देही हो जाती है एक रामराज में कि वो जनता को संबोधित करें संवेधनशील निगाह से, sensitive निगाह से, मगर सत्ता क्या ये कर रही है? कई और मुद्दे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ दोस्तों जिससे पता चलता है कि रामत पर राजनीती करने वाले किस तरह से मुद्दों से भागते हैं? उस पर जवाब तक नहीं देते हैं, एक एक करके आपके सामने मुद्दे आ रहे हैं. इस खबर को देखिए बिजनस टुडे की, ये खबर बहुत शौकिंग है दोस्तों, ले ओफ सुनामी 2023 टेक कमपनीज लेड ओफ 2.26 लाक एमप्लॉईज तुडे 40% मोर दें 2022, 2022 की तुलना में करीब 40 प्रतिशत ज्यादा कमपनीज के टेक एमप्लॉईज को निकाला गया, ले ओफ किया गया, मैं आप से समझना चाहता हूँ, अगर भारत विश गुरू बन रहा है, अगर भारत में विदेशी कमपनीज आकर निवेश कर रही है, तो हमारे टेक एमप्लॉईज को ले ओफ क्यों किया जा रहा है, उन्हें निकाल बाहर क्यों किया जा रहा है, और इ सिर्फ ये बात नहीं है दोस्तों, NCRB की इस रिपोर्ट को देखिए, रोज प्रती दिन, 154 किसान और डेली वेज मजदूर, दिहाडी पर काम करने वाले मजदूर आत्म हत्या कर रहे हैं, 154, आकड़े पर गौर की जिस खबर के मताबिक, 154 लोग मारे जा रहे हैं, NCRB की रिपोर्ट है, ये सरकारी रिपोर्ट है, ये मेरे दिमाग की कल्पना नहीं है, मैं फिर समझना चाहता हूँ, कहां है सत्ता की जवाब देए, कहां है सत्ता का मरहम अपने जनता को लेकर, सबसे बड़ी बात, आपको 80 करोड जनता को मुफ्त अनाज देना पड़ रहा है, इस वक्त देश की जनता की ये हालत है कि अगर ये मुफ्त अनाज ना मिले तो उनकी हालत खराब हो जाए। ये बतला रहा है ना कि भारत किस तरह की तरक्की कर रहा है। क्या इन मुद्दों को लेकर मीडिया कभी सत्ता से सवाल पूछता है और जवाब दे ही का है सत्ता की। ऐसे में राम राज्य की परिकल्पना अधूरी है राम पर तुम राजनीती तो कर रहे हो मगर जवाब देह नहीं हो। इसकी बाद दोस्तों इस खबर को देखिए इसी साल अक्तूबर में आकड़ा आया था और वो आकड़ा क्या था कि बेरुजगारी की दर 10.05 पाँच पीसदी है 10.05% unemployment rate in October highest in 2 years सबसे बड़ी बात एक ही महिने पहले ये आकड़ा था 7.02 और ये आकड़ा था CMIE का बेरुजगारी को लेकर कोई संबोधन नहीं है अभी हाल ही में अगनिवीर योजना को लेकर नाराज कुछ युवाओं ने बिहार से दिल्ली तक पैदल मार्च किया था और उनसे मुलाकात राहुल गांधी ने की थी मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ प्रधान मंत्री ना हमारे पहलवानों से मिलते हैं पहलवान बेटियों से भी नहीं मिलते हैं बेरुजगारों से भी नहीं मिलते हैं और जब विपक्ष उनसे मिलता है तो मैं नहीं बूलता हूँ गोदी मीडिया ये कहने लगते हैं कि देखिए कॉंग्रेस इस मुद्दे पर राजनीती कर रही है पहलवानों का जो आंदोलन है अब वो राजनीतिक दिशा में मुड़ गया है यान कि अगर कोई नाइंसाफी हो विपक्ष उसकी भी आवाज ना उठाए जवाब देही पूरी तरह से बंद कर दी जाए ऐसे में म को राम मंदिर का उद्गाटन हो रहा है वहां पर दलितों और महिलाओं को लेकर अत्याचार पूरे भारत में सबसे ज्यादा है और ये मेरी कल्पना नहीं है ये सरकारी आंकड़े बता रहे हैं आपकी स्क्रीन्स पर According to a data from the National Crime Records Bureau उत्तर प्रदेश has alone reported 49,613 cases of total atrocities and attacks on दलित्स 49,613 मामले दलितों के खिलाफ अत्याचार और 2018, 2019, 2020, 2021 ये आंकड़ा लगातार बढ़ रहा है 2018 में दलितों के खिलाफ मामले थे 11,924 और ये 2021 में बढ़कर हो गए 13,146 और ये आंकड़ा सामने आया था इसी साल मार्च 2023 में और यहीं नहीं ये आंकड़ा ये भी बताता है कि महिलाओं के खिलाफ भी सबसे ज्यादा अपराद उत्तर पदेश में हैं ये भी सरकारी आंक पड़े बताते हैं मैं फिर आप से सवाल पूछना चाहता हूँ इन मुद्दों के प्रती क्या सत्ता की जवाब देही है राम की बात तो आप कर रहे हैं मगर राम के साथ राम राज शब्द जुड़ा हुआ है जिसका जो सबसे एहम हिस्सा है सबसे एहम बात है वो है ये खबर क्या कहरी आपको याद होगा कुछ दिनों पहले मौवा मौहितरा शशी धरूर प्रियंका चत्रुवेदी ये सब बता रहे थे कि उन्हें उनके आपल फोन के जरीए एक चेतावनी आई थी कि आपके फोन को हैक किया जा रहा है सरकारी हैकर्स आप पर निशाना सा जाता हूँ जवाब नहीं तो बहुत दूर की बात है वाशिंटन पोस्ट के रिपोर्ट के मुताबिक इस तरह के सार्वजनिक दावों से अलग प्राइविट में मोधी सरकार के अधिकारियों ने आपल के भारत में प्रतिनिधी को बुलाया और कहा कि कंपनी वार्निंग क को लेकर हो रहे राजनीतिक असर को कम करने के लिए सरकार की मदद करें इतना ही नहीं सरकार ने आपल के देश से बाहर रहने वाले एक सेक्यॉरिटी एक्सपर्ट को बुलाया और उन्हें कहा कि इस नोटिफिकेशन को लेकर आपल की और से सफाई पेश करने के विकल्प त कि लोग काफी नाराज हैं अखबार के मताबिक आपल के विदेशी अधिकारी कमपनी के वार्निंग मेसेज के पक्ष में मजबूती से खड़े रहे लेकिन जिस तरह से भारत सरकार ने आपल की विश्वसनियता को कमतर करने की कोशश की और जिस तरह का दबाव सरकार की और उसे बनाया गया उसका असर कूपर टीनों के हेड़कॉर्टर में बैठे आपल के अधिकारियों पर पड़ा क्यानिक एक तरफ कथित तोर पर हमारे राजनेताओं हमारे पत्रकारों के फोन पेगसिस के जरिये निशाने पर होते हैं और दूसरी तरफ उस मुद्दे पर रामराज मुश्किल है ना रामराज में तो जवाब देही आ जाती है रामराज में तो राजधर्म आ जाता है और इसका मोधी सरकार से दूर दूर तक खोई नाता नहीं है अब इसार शेर्मा को दीजे जासत नमस्कार स्वतंत्र और आजाद पत्रिकारिता का समर्थन कीजिए सच में मेरा साथी बनिये बहुत आसान है दोस्तों इस जॉइन बटन को दबाईए और आपके सामने आएंगी ये तीन विकल्प इनमें से एक चुनिये और सच के इस सफर में मेरा साथी बनिये